हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नया चैप्टर शुरू करेंगे जिसका नाम है States of Matter. हम सबने नाइन्थ स्टैंडर्ड में मैटर की बेसिक डेफिनेशन और उनके तीन बेसिक स्टेट्स के बारे में पढ़ा था। वो तीन बेसिक स्टेट्स है सॉलिड, लिक्विड और गैस। सॉलिड्स जिनका कोई, जिनका फिक्स्ड शेप और फिक्स्ड वॉल्यूम होता है, लिक्विड जिनका फिक्स्ड शेप तो नहीं लेकिन फिक्स्ड वॉल्यूम जरूर होता है, और गैसेस जिनका ना तो फिक्स्ड शेप होता है और ना ही फिक्स्ड वॉल्यूम होता है। वहां पे हमने ऐसे प्रोसेसेस के बारे में भी पढ़े थे जहां पे मैटर एक फिजिकल स्टेट में से दूसरे फिजिकल स्टेट में चेंज हो रहा है, जैसे कि मेल्टिंग ऑफ आइस। यहाँ पे वाटर सॉलिड स्टेट में से लिक्विड स्टेट में चेंज हो रहा है। हमने वहां पे ये नोटिस किया था कि जब भी ऐसा कोई चेंज होता है तो वहां पे मैटर की केमिकल प्रॉपर्टीज पे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ऐसा चेंज होने की वजह से किसी भी केमिकल रिएक्शन का रेट कंसिडरेबल अमाउंट में चेंज हो जाता है। तो इसके लिए हमें कोई भी मैटर के स्टेट की नॉलेज होना बहुत ही जरूरी है। ये हमें बहुत सारी जगह, बहुत सारी कैलकुलेशंस में हेल्प करेगा। तो अब ये देखते हैं कि कैसे ये तीनों स्टेट आपस में इंटर रिलेटेड है। अगर हम ऐसे कोई प्रोसेस की बात करें जहां पे हम सॉलिड्स को लिक्विड में चेंज कर रहे हैं तो ऐसे प्रोसेस को हम मेल्टिंग बोलते हैं। वहीं अगर हम लिक्विड्स को सॉलिड में कन्वर्ट कर रहे हैं तो ऐसे प्रोसेस को हम फ्रीजिंग बोलते हैं। उसी तरह अगर हम लिक्विड्स को गैस में कन्वर्ट कर रहे हैं तो ऐसे प्रोसेसेस को हम वेपराइजेशन बोलते हैं। और वैसे ही अगर हम गैस को लिक्विड में कन्वर्ट करते हैं तो ऐसे प्रोसेसेस को हम कंडेंसेशन बोलते हैं। अगर हम सॉलिड्स को डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट करें तो ऐसे प्रोसेसेस को हम सब्लिमेशन बोलते हैं। वहीं अगर हम गैस को सॉलिड्स में कन्वर्ट करें तो इसको हम रिवर्स ऑफ सब्लिमेशन या डिपोजिशन बोलते हैं।